हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो हम लोग जो है Bihar Special का क्या करें कि अभी एमसीक्यू लगा रहे हैं। जो एमसीक्यू है कहाँ से हम लोग ले रहे हैं, तो जितना तरह का भी bpsc एग्जाम लेता है उसका हम लोग क्या कर रहे हैं कि सारा उसमें PYQ उसका, चाहे तो वो bpsc टीचर का एग्जाम लेता हो, पहले सीडीपीओ का अलग से एग्जाम लेता था सीएससी से, मतलब सिविल सर्विस से, कि जितना भी असिस्टेंट का जो भी एग्जाम लेता है सारा को हम लोग क्या किए हैं कि इसमें कंपाइल किया गया। साथ ही साथ जितना भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनेगा इसका Bihar Special का, उसको भी इसमें क्या कर दिया गया है कि जोड़ दिया गया है। ठीक है, तो चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। अगर आप नहीं देखे हैं पीछे का लेक्चर वो देख लीजिएगा। और साथ ही साथ इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है कि टेलीग्राम का लिंक दिया होता है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप जाके ज्वाइन करके क्या करिएगा कि सारा पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो भी बाकी का पीडीएफ रहेगा वो टाइम टू टाइम डाल दिया जाएगा। और Bihar Special का भी पूरा क्लास कर करा दिया गया है, अगर वो नहीं देखें तो वो देख लीजिएगा, क्योंकि वो देखने के बाद अगर देखते हैं तो हम लोग को क्या होता है कि ज़्यादा फायदा होता है एमसीक्यू लगाने में। ठीक है, तो चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, ऑलरेडी हम लोग 200 क्वेश्चन लगा चुके हैं, नहीं देखे देखें तो देख लीजिएगा, उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि बिहार का कौन सा ऐसा जिला जो है, मतलब कि जनपद है, जो झारखंड से क्या करता है कि बाउंड्री टच नहीं करता है, ये आपको बना बताना है। मतलब टच नहीं करता ये आपको बताना है, टच करता है वो नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर है बक्सर है ऑप्शन में, गया है, जमुई है, नवादा है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि आपका बक्सर है। 68 bpsc में एक क्वेश्चन पूछा था कि सबसे ज्यादा बिहार का जिला बाउंड्री टच करता है यूपी से, ठीक है, आपका झारखंड से और आपका ओडिशा से, और इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ था इनमें से कोई नहीं और इनमें से अधिक, एक से अधिक मतलब। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता था, यूपी और झारखंड दोनों, क्योंकि यूपी से भी आठ जिला बाउंड्री टच करता है और झारखंड से भी आठ जिला बाउंड्री टच करता है बिहार का। ये बात आपको ध्यान में रखना है, इसीलिए इनमें से अधिक हो जाता है क्योंकि आठ आठ करता है, एक से ज्यादा और एक से कम करता तो उसमें एक आंसर होता, लेकिन यहाँ पर दोनों से बराबर रहने के कारण यहाँ पर एक से अधिक ऑप्शन सही हो रहा था, तो वहां पर आपको ध्यान रखना है। इसलिए हम लोग को क्या देखना है कि चारों तरफ का मैप देख लेना है बिहार का, नेपाल से कितना जिला बाउंड्री टच करता है, झारखंड से कितना जिला करता है, कौन कौन करता है, बंगाल से कौन कौन करता है, मतलब बंगला मतलब जो अपना जो है पश्चिम बंगाल उससे कौन कौन बाउंड्री टच करता है वो देख लेना है, यूपी से कौन कौन करता है, क्योंकि ये किसी तरीका से क्वेश्चन बना सकता है और हम लोग को छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले झारखंड से देखते हैं। तो झारखंड से आठ करता है, कौन कौन करता है, तो आपको याद रखना है कि रोहतास करता है, औरंगाबाद करता है, गया करता है, नवादा करता है, जमुई करता है, बांका करता है, भागलपुर और कटिहार। ये आठों जो है क्या करता है कि बाउंड्री टच करता है जिला कहाँ से, तो आपका झारखंड से। ये बात आपको ध्यान में रखना है। उत्तर प्रदेश से कौन कौन करता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा रोहतास बाउंड्री टच कर लेता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। फिर आपका कैमूर करता है, बक्सर करता है, आरा करता है, छपरा करता है, सिवान करता है, गोपालगंज करता है और पश्चिम चंपारण करता है। तो यहाँ पर भी आठ गो करता है। ठीक है, तो इसलिए आठ आठ करने से इनमें से अधिक हो गया था वहां पे।
पश्चिम बंगाल से देखें तो कौन कौन करता है, तो कटिहार करता है, पूर्णिया और किशनगंज करता है। एक जो है बिहार जो है इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है किसके साथ, तो नेपाल से। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि नेपाल से कौन कौन करता है, तो पश्चिम चंपारण करता है, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। यहाँ पर सात जिला जो है बाउंड्री टच करता है, ये बात आपको याद रखना है। और ऊपर के क्षेत्र में क्या होता है कि एक मिट्टी पाया जाता है जो तराई का मिट्टी कहलाता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि तराई का मिट्टी किस क्षेत्र में पाया जाता है, तो ऊपरी भाग में पाया जाता है बिहार का, ये बात आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से और एक तरह से क्वेश्चन बनाता है कि कौन सा जिला जो है नेपाल और पश्चिम बंगाल दोनों से बाउंड्री टच करता है, तो आपको याद रखना है किशनगंज को। कौन सा जिला झारखंड और पश्चिम बंगाल दोनों से बाउंड्री टच करता है, तो कटिहार को। ठीक है, कौन सा जिला पश्चिम मतलब झारखंड और उत्तर प्रदेश दोनों से करता है, तो आपको याद रखना है रोहतास को। और कौन सा जिला पश्चिम आपका उत्तर प्रदेश से भी करता है और नेपाल से करता है, तो आपको याद रखना है पश्चिम चंपारण को। ये बात आपको ध्यान में रखना है इतना, ठीक है। इतना याद रखते हैं तो मैप से जो है चौहद्दी से जो है अपना क्वेश्चन नहीं छूटता है। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार का जो रोहतास जिला है कौन सा खनिज वहां पे नहीं पाया जाता है, ये आपसे पूछ रहा है। नहीं आपको ध्यान में देना है क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन रहता है और उसको नहीं पर नहीं देखते हैं एग्जाम मतलब स्टूडेंट लोग, और फिर वहां पर ऑप्शन क्या हो जाता है कि गलत हो जाता है। तो यहाँ पर चूना पत्थर है, बॉक्साइड है, क्वार्ट्ज है या पायराइट्स है, कौन सा ऐसा खनिज है जो रोहतास जिला में नहीं पाया जाता? तो आप तो पायराइट के बारे में सुने ही होंगे, बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, और चूना पत्थर के बारे में। ठीक है, एक है बॉक्साइड, एक है क्वार्ट्ज। तो यहाँ पर जो सही उत्तर क्या हो जाता है आपका क्वार्ट्ज हो जाता है, ये बात आपको याद रखना है। बॉक्साइड क्या होता है, तो बॉक्साइड जो है एल्यूमिनियम का कहा है अयस्क है। अयस्क किसको कहते हैं, तो रॉ मटेरियल जो होता है जिससे क्या होता है कि मेटल नॉन मेटल निकाला जाता है, तो उसको हम लोग अयस्क बोलते हैं, मतलब कि किसी चीज का रॉ मटेरियल होता है। ठीक है, तो एल्यूमिनियम का जो रॉ मटेरियल क्या होता है, तो बॉक्साइड होता है, जिससे क्या होता है कि उसको प्यूरिफाई करके फिर उसके बाद एल्यूमिनियम निकालते हैं और उसको फिर बर्तन बनाने में, जहाज बनाने में, जो हवाई जहाज होता है ना उसको बनाने में यूज होता है। ठीक है, तो अगर हम लोग देखें कि क्वार्ट्ज कहाँ पे पाया जाता है, तो गया, नवादा, बांका, मुंगेर ये सब के क्षेत्र में पाया जाता है। रोहतास जिला में चूना पत्थर, एल्यूमिनियम का जो अयस्क है बॉक्साइट वो तो पाया ही जाता है, पायराइट भी पाया जाता है, साथ ही साथ इस क्षेत्र में गंधक भी पाया जाता है, सल्फर भी पाया जाता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगर देखें तो ये कहाँ पर पाया जा रहा था, तो गया, ठीक है, क्वार्ट्ज जो पाया जाता है गया में पाया जाता है, जमुई, बांका, मुंगेर ये सब के क्षेत्र में पाया जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार की जो जलवायु है उसको जो प्रभावित करने का कारक कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछ रहा है। मतलब बिहार में जो वर्षा होता है उसको प्रभावित कौन नहीं करता, मतलब बिहार में वर्षा का कारण कौन कौन है, ये आपसे उसको हटा देना है और उनमें कौन कारक नहीं है ये आपको बता देना है। ठीक है, तो यहाँ पर है जो दक्षिण पश्चिम का मानसून है वो, अगर ये अपना मैप का नीचे का पोर्शन देखे तो यहाँ से क्या होता है कि हम लोग जानते हैं कि जून के फर्स्ट वीक में क्या होता है कि केरला में मानसून प्रवेश करता है। यहाँ से जो है दो ब्रांच में मानसून बढ़ जाता है, एक तो जल जाता है इधर अरेबियन सी की तरफ और एक बे ऑफ बंगाल की तरफ जाता है और यहाँ से क्या करता है कि एंट्री करके बिहार में बारिश करवाता है। तो पहला तो ऑप्शन सही है, ठीक है। दूसरा है कर्क रेखा की स्थिति जो झारखंड से होकर गुजरता है, ठीक है, त्रिपुरा और मिजोरम होते हुए, तो ए वाला तो भी करता ही करता है, क्योंकि कर्क रेखा के जो भी एरिया में रहेगा वहां पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा, जहां पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहां पे बाष्प उत्सर्जन बहुत ज़्यादा होगा, एवेपोरेशन ज़्यादा होगा, एवेपोरेशन जहां पर होगा वहीं पे बारिश भी होगा, ये भी बात आपको याद रखना है। तो कर्क रेखा की भी स्थिति जो है यहाँ पर प्रभाव करता है, ये बात आपको याद रखना है। हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत भी करता है इस क्षेत्र में हिमालय, तो हम लोग जानते हैं कि हिमालय पर्वत इधर से जाता है, जो भी ये जो दक्षिण पश्चिम मानसून का जो हवा है हिमालय से टकराने के बाद रिटर्न होकर ही क्या करता है कि बारिश करवाता है, तो ये भी करता है। गंगा नदी जो है क्या करता है कि प्रभावित नहीं करता है, तो यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाता है आपका गंगा नदी, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार का वह जिला जो पश्चिम बंगाल नेपाल से दोनों से बाउंड्री जो है स्पर्श करता है, ये आपको बताना है। पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, अररिया, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाता है आपका किशनगंज। मैप में भी हम लोग देखे थे जो किशनगंज है क्या करता है कि नेपाल से भी बाउंड्री टच करता है और क्या करता है कि पश्चिम बंगाल से भी करता है। और साथ ही साथ आपको याद रखना है कि जो किशनगंज है ना, बिहार में सबसे ज्यादा बारिश होता है 212 सेंटीमीटर, ये बात आपको याद रखना है। सबसे कम बारिश अगर बिहार में पूछे तो औरंगाबाद में होता है। सबसे गर्म जगह और सबसे ठंडा जगह जो है अपना कौन है, गया है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार का जो है अभिशाप किसको बोला जाता है, ये आपसे पूछ रहा है कौन सा ऐसा नदी है जिसको बिहार का शोक बोला जाता है, अभिशाप बोला जाता है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बन जाता है बागमती है, कमला है, कोसी है, दामोदर है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि कोसी है। कोसी नदी इसलिए ये जो है अभिशाप है क्योंकि ये जो है अपनी धारा को बहुत ज़्यादा परिवर्तन करता है और परिवर्तन करने के कारण क्या होता है कि मान लीजिए कि अभी इस तरह से धारा चल रहा है तो इधर पानी है, लोग इधर की ओर सोचते हैं, उतने देरी में क्या करता है कि अगला साल इधर से धारा निकाल लेता है। तो ये कारण से क्या होता है कि बारिश कभी इधर हो जाता है ज़्यादा। उत्तरी बिहार में हम लोग जानते हैं कि बारिश होता है तो क्या होता है कि हिमालय से जितना भी पानी आता है वो नदी के द्वारा आता है और ये क्या करता है धारा परिवर्तन करके उधर बाढ़ ला देता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है कि शोक बोला जाता है। अगर इस पर बांध बना के इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न कर दिया जाए और उससे मछली पालन और साथ में सिंचाई के लिए भी यूज किया जाए तो ये बहुत ज़्यादा क्या होगा कि फायदेमंद साबित होगा, जिसका सारा पानी क्या हो जाता है कि वेस्ट हो जाता है। ये बात आपको याद रखना है। तो इस पर गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। हम लोग हर बार सुनते हैं कि जब से आज़ादी हुआ है तब से आप सुन रहे होंगे कि क्या होता है कि जब भी बरसात का टाइम होता है तो उत्तरी बिहार बाढ़ में है।
क्यों बाढ़ में है, उसको ध्यान दीजिए और उसको सही करिए। जब तक गवर्नमेंट इसको देखेगा नहीं तब तक वो सही होने वाला है नहीं। तो बिहार का शोक किसको बोलते हैं? तो कोसी नदी को बोलते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और बिहार में जो है सबसे बड़ी गंगा का सहायक नदी है, ये भी क्वेश्चन याद रखना है, क्योंकि स्टेटमेंट एक बना देगा कि बिहार का सबसे बड़ी सहायक नदी जो है गंगा का वो कोसी है, तो वहां पर आपका सही स्टेटमेंट हो जाता है। कोसी नदी के बारे में देखें कि कौन से स्थान से उद्गम होता है, कहाँ पे जो है गंगा नदी में मिलता है, ये सब पूछ सकता है। तो ये नेपाल के उत्तर पूर्व के जो गोसाई स्थान है वहां से क्या करती है कि निकलती है। ये वाला आप देखिएगा कि कोसी है, तो यहाँ से क्या करता है कि ये उद्गम स्थान है नेपाल का उत्तर और पूरब वाले क्षेत्र में, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो पहला स्टेटमेंट तो ये याद रखना, ये जो है इसको सप्तकोसी भी नेपाल में बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसका वहां पे सात धारा है, सात धारा के मिलने से बनता है इसको, इसीलिए नेपाल में सप्तकोसी भी बोलते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है। कोसी नदी में जो है बिहार में जो है क्या कौन सा जिला में प्रवेश करती है, ये बात आपसे पूछ सकता है, तो सुपौल जिला में प्रवेश करती है। और कुर्सेला कटिहार में क्या होता है कि गंगा नदी में क्या कर जाता है कि विलीन कर जाता है, मतलब मिल जाती है। ये बात आपको याद रखना है। और ये अपना धारा परिवर्तन करने के कारण बहुत ज्यादा उत्तरी बिहार में बाढ़ लाता है, इसलिए बिहार का इसको शोक बोला जाता है, अभिशाप बोला जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अगर इसका सहायक नदी देखें तो आपको याद रखना है अरुण, तमोर, लिखू, दूधकोसी, तामाकोसी, इंद्रावती, सुनकोसी, ये सब जो नदी है इसका क्या है कि सहायक नदी है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में तराई का मिट्टी का जो मुख्य फसल है कौन सा है, ये आपसे पूछ रहा है। तो गन्ना है, गेहूं है, धान है, गेहूं है, गन्ना है, दलहन है, ये है, या दूसरा जो ऑप्शन है आपका बी में तंबाकू है, दलहन है, पटसन है, सी में ऑप्शन है दलहन है, तेलहन है, गेहूं है, और डी में जो ऑप्शन है गन्ना, धान, पटसन। इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है कि गन्ना, धान, पटसन, यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाता है। कारण क्या है कि हम लोग जानते हैं कि जो नेपाल का जो भी बाउंड्री टच करता है, ठीक है, ये सब वाले क्षेत्र में वहां पर तराई का मिट्टी पाया जाता है, और इस क्षेत्र में बारिश भी बहुत ज्यादा होता है और पानी भी बहुत ज्यादा आता है, इसलिए इस क्षेत्र में कभी भी दलहन का खेती उतना अच्छा नहीं हो सकता है। जो पानी के क्षेत्र में जो सबसे ज्यादा फसल होता है, जिसको सबसे ज्यादा पानी चाहिए, वो गन्ना होता है, एक तो धान होता है और एक पटसन होता है। पटसन क्या होता है कि इससे सन बनता है, सन से ना उसके बाद उसका क्या रस्सी बनाते हैं, फिर जूट का जो बोरा बनता है, ये सब बनता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो गन्ना को भी पानी बहुत ज़्यादा चाहिए, धान को भी पानी बहुत ज़्यादा चाहिए और पटसन को भी पानी ज़्यादा चाहिए। हम लोग जानते हैं कि सन को पहले उपजाया जाता है और उसके बाद क्या किया जाता है कि इसको ना पानी में गाड़ के रखा जाता है, उसके बाद इससे रेशा निकलता है, रेशा निकलने के बाद उसको क्लीन किया जाता है, फिर उसको धागा मतलब कि पतला पतला बनाकर उसको बोरा बिना जाता है, ठीक है। तो ये भी होता है। तो यहाँ पर भी पानी का बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए कि ये जो है आपका दलहन है, यहाँ पर भी दलहन है, यहाँ पर भी दलहन है, ठीक है। यहाँ पर तेलहन भी है, तो तेलहन को भी कम पानी का जरूरत होता है। तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन सही हो जाता है, मतलब डी सही हो जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है।
कि <laughs> यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है कि पश्चिम चंपारण का जो जिला है वो शिवालिक पहाड़ी में इसमें किस चट्टान की प्रधानता है, ये आपसे पूछ रहा है। मतलब जो पश्चिम चंपारण है वहाँ पे शिवालिक पहाड़ी का जो निचला जो हिमालय के भाग है ना, उसको हम लोग शिवालिक के नाम से जानते हैं, उसमें किस चट्टान की प्रधानता है ये आपसे पूछ रहा है। आग्नेय चट्टान क्या है, परतदार का है, रूपांतरित का है या पताली का है। इसका सही उत्तर क्या है, ये मुलायम चट्टान होता है, परत बाई लेयर बाई लेयर क्या होता है कि बसा होता है। ठीक है, हम लोग जानते हैं कि क्या है, हिमालय जो है तीन पार्ट में बटा हुआ है। ऊपरी हिमालय को बाह्य हिमालय या अ, अ, सबसे बड़ा हिमालय बृहद हिमालय बोलते हैं, बीच वाले को मिडल मध्य हिमालय बोलते हैं, सबसे निचला को क्या बोलते हैं, चाहे तो बाहरी हिमालय बोलते हैं, चाहे तो इसको क्या नाम से हम लोग जानते हैं, शिवालिक के नाम से जानते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है, शिवालिक सबसे नीचे है। ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। शिवालिक के औसत ऊंचाई भी सबसे कम है। ठीक है, ये जो है शिवालिक श्रेणी का जो अगर निर्माण पूछे तो आपको याद रखना कि टर्सरी युग में हुआ था और ये चट्टान जो है यहाँ पर कैसा है तो परतदार चट्टान है। ठीक है, इसमें बालू और पत्थर का क्या है कि बहुत ज्यादा प्रधानता है, बालू और मिट्टी और बंजरी से इसका जो निर्माण होता है उसको हम लोग बलुआ पत्थर बोलते हैं। ये चट्टान जो बाकी चट्टान से क्या होता है कि मुलायम होता है, ये बहुत जल्दी क्या होता है कि प्रभावित हो जाता है, सन से, बारिश से, सबसे बहुत जल्दी प्रभावित होता है। ठीक है, शिवालिक पर्वत श्रेणी जो है हिमालय के सबसे निचली श्रेणी को बोला जाता है, ये बात आपको याद रखना। और ये जो है पश्चिमी चंपारण में पाया जाता है, ये भी बात आपको याद रखना है। शिवालिक श्रेणी का दक्षिणी भाग को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो रामनगर दून के भी नाम से जानते हैं, ये बात आपको याद रखना है यहाँ पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार राज्य का औसत ऊंचाई समुद्र तल से कितना है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है चालीस सेंटीमीटर, चालीस मीटर है, तिरपन मीटर है, साठ मीटर है या अंठावन मीटर है। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है, तिरपन मीटर है। एक्चुअली में बावन पॉइंट समथिंग है। तो आपको याद क्या रखना है कि तिरपन मीटर इसका औसत ऊंचाई है समुद्री तल से, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो बिहार से, बिहार का जो समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितना है तो बावन पॉइंट सेवन थ्री मीटर है। ठीक है, लेकिन तिरपन आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, बिहार का सबसे ऊंचा चोटी अगर पूछे तो क्या बताना है, सोमेश्वर की पहाड़ी को, ये कहाँ पे है तो आपको याद रखना है पश्चिमी चंपारण में है, शिवालिक श्रेणी का ही पार्ट है और इसका ऊंचाई कितना है तो आपको याद रखना है आठ सौ उनासी पॉइंट चार मीटर है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि नालंदा विश्वविद्यालय का वैवाह किसके हाथों द्वारा क्या हुआ था कि नष्ट हुआ था। जो नालंदा विश्वविद्यालय था ना उसको कौन नष्ट किया था ये आपसे पूछ रहा था। बख्तियार खिलजी के द्वारा, इब्राहिम लोदी के द्वारा, शेरशाह सूरी के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर क्या है, बख्तियार खिलजी के द्वारा। क्या है कि कुमार गुप्त के द्वारा, कुमार गुप्त प्रथम जो थे उनके द्वारा ये बनाया गया था, गुप्त वंश के राजा थे, उनके द्वारा ये नालंदा विश्वविद्यालय बनाया गया था। ये नालंदा विश्वविद्यालय जो है किसके लिए प्रसिद्ध था, तो बौद्ध धर्म के जो दर्शन है ना उसके लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध था, ये बात आपको याद रखना है बौद्ध धर्म के दर्शन के लिए। दूसरा बात क्या है कि बख्तियार खिलजी जो है क्या होता है कि ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में बिहार शरीफ, जिसको उदंतपुरी के नाम से जानते थे, उस पर आक्रमण करता है और आक्रमण करने के बाद क्या होता है कि ग्यारह सौ निन्यानवे बारह सौ ईस्वी में क्या करता है कि वहाँ जो है विश्वविद्यालय नालंदा में उसको क्या करता है कि तोड़ फोड़ कर देता है और साथ ही साथ उसमें आग लगा देता है। और आग लगाने पर माना जाता है कि तीन से चार महीना तक क्या हुआ था कि आग जलते रहा था पुस्तक में। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर कौन एक गलत काम किया था तो आपको याद रखना है बख्तियार खिलजी के बारे में। ठीक है, समझ गए? पांचवी शताब्दी में इसको बनाया था कौन? तो कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा। आए बारह सौ ईस्वी में ये किया था जब उदंतपुरी पर आक्रमण किया था तब। और उस समय कभी कभी पूछ लेता है कि जो बिहार पर उस समय राज किसका था, तो सेन वंश था। ठीक है, लक्ष्मण सेन उस समय राजा था और उसी समय ये जो खिलजी है क्या करता है कि आक्रमण करता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा किया गया था, ये आपको बताना है। सहजानंद सरस्वती के द्वारा, जयप्रकाश नारायण के द्वारा, स्वामी अग्निवेश के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है, स्वामी सहजानंद के द्वारा। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किया गया था, जब सोनपुर का मेला का आयोजन हो रहा था तब ये काम किया गया था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? मुंगेर है, सहरसा है, औरंगाबाद है, मधेपुरा है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाता है कि मुंगेर है। मुंगेर में जो है लिंगानुपात क्या है, तो आपको याद रखना है कि आठ सौ छिहत्तर है, जो बिहार में सबसे कम है। लिंगानुपात के मतलब क्या होता है, सेक्स रेशियो का मतलब क्या होता है, तो आपको याद रखिए कि अगर मेल का संख्या वन थाउजेंड है तो इस पर कितना महिला है ये आपसे पूछता है, तो ये लिंगानुपात इसका मतलब होता है। तो यहाँ पर जो मतलब कि मान लीजिए कि एक हजार पुरुष हैं मुंगेर में, तो यहाँ पर फी-, फीमेल कितने हैं, महिला कितने हैं, तो आपको याद रखना है कि मात्र आठ सौ छिहत्तर है। सबसे अच्छा लिंगानुपात बिहार में कौन सा जिला का है, तो गोपालगंज का है, ये बात आपको याद रखना है। और गोपालगंज में कितना है, तो एक मान लीजिए कि यहाँ पर वन थाउजेंड मेल है, तो यहाँ पर फीमेल की संख्या कितना है, तो आपको याद रखना है कि एक हजार पंद्रह है। ठीक है, अगर भारत में सबसे अच्छा लिंगानुपात वाला स्टेट के बारे में पूछे तो केरला है। ठीक है, केरल है, ये बात आपको याद रखना। सबसे खराब लिंगानुपात वाला स्टेट के बारे में पूछे तो हरियाणा है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। हरियाणा में सबसे खराब लिंगानुपात है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में जो है, बिहार के कौन सा शहर जो है गंगा नदी के किनारे नहीं बसा हुआ है, ये आपसे पूछ रहा है। तो पटना है, भागलपुर है, मुंगेर है, गया है। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है कि गया है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। गया जो है फल्गु नदी के किनारे स्थित है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। फल्गु नदी जो है दो धर्म के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो पहला हिंदू धर्म के लिए और दूसरा जो है बौद्ध धर्म के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हिंदू धर्म के लिए देखें तो क्या होता है कि यहाँ पर हर साल पितृपक्ष मेला लगता है और उस समय क्या होता है कि पिंड दान करते हैं और हर स्टेट से लोग यहाँ पर आते हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में गया में पिंड दान करने के लिए, ठीक है। दूसरा बात क्या है कि विष्णुपद मंदिर जो है यहीं पर स्थित है, जिसको कौन बनाया था, जो अभी का वहाँ जो मंदिर है तत्काल उसको कौन बनवाई थी, तो आपको याद रखना अहिल्या बाई जो इंदौर के रानी थी, महारानी थी, ये बात आपको याद रखना है। और यही जो विष्णुपद जो मंदिर है उसका वर्णन रामायण में भी है, ठीक है। मंगला गौरी मंदिर यहीं पर है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। गया में अगर देखें बौद्ध धर्म के अनुसार से तो बौद्ध धर्म के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो हुआ था फल्गु नदी के किनारे बोध गया में हुआ था, एक पीपल वृक्ष के नीचे, इसलिए ये जो फल्गु नदी है बौद्ध धर्म के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे हम लोग इसको देख ले गंगा नदी के बारे में, क्योंकि गंगा नदी से बहुत तरीका से क्वेश्चन बनाता है, तो आपको याद रखना है कि गंगा नदी का अगर उद्गम स्तर पूछे तो उत्तराखंड के उत्तर काशी के जिले में क्या होता है कि छप्पन सौ ग्यारह मीटर के ऊंचाई पर गंगोत्री एक हिमनद है, वहां से ये भागीरथी के नाम से क्या होती है कि उद्गम होती है, निकलती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है कौन सा ग्लेशियर से निकलती है, तो ये जो है गंगोत्री हिमनद से निकलती है, गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। लेकिन जब निकलती है ना तो इसका नाम क्या होता है, तो आपको याद रखना है कि भागीरथी नाम रहता है। देवप्रयाग एक जगह है, वहां पर एक अलकनंदा धारा है और ये धारा दोनों मिलती है, भागीरथी और अलकनंदा, तो जब दोनों धारा मिलती है तब क्या निर्माण होता है, तो गंगा का निर्माण होता है, गंगा उसका नाम पड़ता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। और अगर आपसे पूछ दे कि बिहार राज्य में जो है गंगा नदी कितने जिला से होकर गुजरी है, तो आपको याद रखना है कि बारह जिला से होकर गुजरी है। कौन कौन सा याद रख सकते हैं, बक्सर में, बक्सर में जो है चौसा के समीप क्या होता है, चौसा में क्या होता है कि ये प्रवेश करती है बिहार में, ये बात आपको याद रखना क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछता है। भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, खगड़िया, कटिहार और भागलपुर होते हुए लखीसराय से क्या हो जाती है कि बिहार से एग्जिस्ट कर जाती है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है इतना, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार कहाँ विस्तृत है, ये आपसे पूछ रहा है। कर्क रेखा के उत्तर में है, ठीक है, या तो कर्क रेखा के दक्षिण में है या कर्क रेखा के उत्तर दक्षिण में है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है कि झारखंड के रांची से क्या होता है कि कर्क रेखा होकर गुजरी है। और हम लोग जानते हैं कि झारखंड के ऊपर स्थित है बिहार, मतलब कि ऊपर वाले को हम लोग नॉर्थ जानते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाता है कि कर्क रेखा के उत्तर में है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में ग्रामों की संख्या कितना है, ये आपको पूछ रहा है, ठीक है। तो चालीस हजार आठ सौ चौहत्तर है, चौवालीस हजार आठ सौ चौहत्तर है, चौवालीस हजार चौहत्तर है या पैंतालीस हजार एक सौ तीन है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है, पैंतालीस हजार एक सौ तीन है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार राज्य में कुल कितना जिला है, ये आपसे पूछ रहा है। तो सैंतीस है, चालीस है, अड़तीस है, उनचालीस है, या इसका सही उत्तर क्या है आपका चालीस है। अड़तीसवां जिला कभी कभी पूछ लेता है कि अड़तीसवां जिला बिहार का कौन सा है, तो आपको याद रखना है कि अरवल है।
ठीक है, जो जहानाबाद से क्या हुआ था कि अलग हुआ था, और जहानाबाद किससे अलग हुआ था तो आपको गया से हुआ था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी चंपारण है, पूर्वी चंपारण है, गया है, पटना है। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है कि पश्चिमी चंपारण है। जब गया का बंटवारा नहीं हुआ था, गया से जहानाबाद निकला, फिर जहानाबाद से अरवल निकला, तो मतलब जहानाबाद, अरवल और क्या गया, ये तीनों एक था। तब क्या था कि गया सबसे बड़ा जिला था, लेकिन यहाँ पर पश्चिमी चंपारण क्या हो जाता है कि सबसे बड़ा है, ये बात आपको ध्यान में रखना है अभी। ठीक है, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाता है, पश्चिमी चंपारण। अगर पश्चिमी चंपारण का क्षेत्रफल देखें तो कितना है, तो बावन सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। गया का क्या है तो उनचास सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। पूर्वी चंपारण का कितना है तो आपको याद रखना है कि उनचालीस सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। और रोहतास का कितना है तो अड़तीस सौ अड़तीस। ये बात आपको याद रखना है यहाँ तक, ताकि आपको चार याद रखते हैं तो क्वेश्चन नहीं छूटता है। ठीक है, सीरियल नंबर में भी पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में टीन कहाँ पाया जाता है? छपरा में, गया में, सहरसा में, आरा में। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है कि गया में ये जो है टीन पाया जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक, टीन जो है किस अयस्क से प्राप्त होता है ये भी पूछ सकता है, तो कैसीटेराइट से क्या होता है ये प्राप्त होता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और गया के देवराज जो क्षेत्र है और कुर्क जो खंड है उसमें छिटपुट में जो है ये पाया जाता है टीन, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। टीन का डिब्बा देखे होंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किए थे? पटना में, बेतिया में, चंपारण में, छपरा में। तो इसका जो सही उत्तर क्या है, चंपारण में। चंपारण सत्याग्रह के भी नाम से जानते हैं, नील सत्याग्रह के भी नाम से जानते हैं, तीनकठिया सत्याग्रह के भी नाम से जानते हैं, इतना नाम से जानते हैं। तीनकठिया सत्याग्रह के नाम से क्यों जानते हैं तो आपको याद रखना है कि जो ब्रिटिशर था यहाँ के किसान को प्रताड़ित करता था और कहता था कि 20 कट्ठा अगर आपके पास जमीन है, एक बीघा जमीन है, तो कम से कम तीन कट्ठा पे नील का खेती करना जरूरी है। और जहां जहां पे नील का खेती किया जाता है तो वहां पर क्या हो जाता है कि ये जो नील जो है क्या करता है कि खेत को बंजर बना देता है, तो किसान वो उसका खेती क्यों करे जब वो खेत को ही बंजर बना देगा, तो इसीलिए यहाँ पर आंदोलन हुआ। ठीक है, आंदोलन होने के बाद क्या हुआ कि 1916 ईस्वी में गांधी जी से मिले कौन, तो आपको याद रखना है कि राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल मिले गांधी जी से, ये बात आपको ध्यान में रखना है। कहाँ पे, तो लखनऊ में अधिवेशन हो रहा था 1916 में, वहीं पर एक गांधी जी मिले, गांधी जी से मिले राजकुमार शुक्ल। और राजकुमार शुक्ल क्या किए कि गांधी जी को चंपारण आने के लिए आमंत्रित किए, बताएं वहां का प्रॉब्लम कि ऐसे ऐसे बात है, यहाँ पे नील के खेती करने के लिए जबरदस्ती करा ब्रिटिशर, अरे आए भी। गांधी जी उस आमंत्रण को स्वीकार कर लिए और गांधी जी आए 1917 ईस्वी में। ये बात आपको याद रखना है, तो ये मतलब याद रखना है कि चंपारण सत्याग्रह हुआ कब था, तो 1917 ईस्वी में हुआ। ठीक है, 1917 ईस्वी में आए, उस आंदोलन को क्या किए कि पूरा किए और यहाँ पर क्या किए कि इस आंदोलन के तहत ये जो चंपारण सत्याग्रह का मतलब चंपारण में जो प्रॉब्लम था किसानों का, उस प्रॉब्लम को भी खत्म किए। मतलब ये सत्याग्रह जो था इस जो लड़ाई था उसमें गांधी जी का जीत हुआ, ठीक है। मतलब वहां पर लोगों को और गांधी जी का जीत हुआ, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो अगर आपसे पूछ सकता है कि बिहार मतलब भारत में जो गांधी जी का जो पहला सत्याग्रह था, तो आपको पहला आंदोलन था, तो आपको याद रखना है कि चंपारण आंदोलन ही था। इसका मतलब क्या है कि गांधी जी पहले इंडिया में नहीं थे, तो ये थे, थे कहाँ पे, तो आपको याद रखना है कि ये अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में क्या हुआ था कि साउथ अफ्रीका चले गए थे, ठीक है। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में साउथ अफ्रीका चले गए, किस लिए, तो एक मतलब बड़ा आदमी था, बिजनेसमैन था, उसका केस लड़ने के लिए ये साउथ अफ्रीका चले गए थे। वहां पर भी क्या किए थे कि बहुत सारा आंदोलन किए थे, आंदोलन किए और वहां पर भी जो ब्लैक व्हाइट का जो प्रॉब्लम था उसको दूर करने में बहुत बड़ा भूमिका निभाए थे। ये लौट कर आए कब, तो उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में आए थे। बीच में भी कभी आए थे लेकिन उन्नीस सौ पंद्रह में मेन रूप से आए थे, ये बात आपको याद रखना है। और आने के बाद क्या हुआ कि ये जो है सबसे पहले 1916 में, सबसे पहले तो ये साबरमती आश्रम का स्थापना किए थे गुजरात में, उसके बाद एक कांग्रेस के अधिवेशन 1916 में उपस्थित हुए थे, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना। उसके बाद उपस्थित होने के बाद राजकुमार शुक्ल से मिले और फिर चंपारण आंदोलन हुआ, ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में तीन चीज आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी जो है साउथ अफ्रीका गए, ठीक है, महात्मा गांधी। दूसरा बात क्या हुआ कि स्वामी विवेकानंद जो थे शिकागो गए थे, ठीक है। और तीसरा काम क्या हुआ कि एनी जो बेसेंट थी वो इंडिया आई थी, ये बात आपको याद रखना है। वही एनी बेसेंट जो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में क्या हुआ था कि होम रूल जो रूल हुआ था, लीग हुआ था, उसमें क्या था कि मेन भूमिका निभाई थी तिलक के साथ, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार की जो सीमा है संबंधित कथन कौन कौन सा जो है सही है, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक। तो बिहार राज्य की जो सीमा है, सीमा को स्पर्श करने वाला भारत राज्य की संख्या तीन है, ये सबसे पहला ऑप्शन पूछ है, ठीक है। देश जो है, देश के झारखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल बिहार राज्य से क्या करता है कि सीमा साझा करता है, स्पर्श करता है, ये है। और तीसरा जो ऑप्शन क्या है, सोमेश्वर की जो श्रेणी है, शीर्ष भाग जो है बिहार और नेपाल के बीच में क्या करता है कि सीमा रेखा बनाता है, ये है। ये या इसका जो ऑप्शन क्या है डी में क्या है कि उपयुक्त में से सभी सही है। तो इसका जो सही है कि यहाँ पर सभी सही है, ये बात आपको याद रखना। जब हम लोग देख रहे थे तो कहा है कि बिहार जो राज्य है वो क्या करता है कि तीन स्टेट से सीमा साझा करता है, एक तो पश्चिम बंगाल से, झारखंड से और उत्तर प्रदेश से। तो पहला स्टेटमेंट तो सही है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर क्या है कि देश के जो झारखंड, उत्तर प्रदेश, ये तो सही हो गया, ये भी सही हो गया। यहाँ पर सोमेश्वर की श्रेणी के बारे में बताएं कि ये सबसे ज्यादा है तो आठ सौ उनासी मीटर से ज्यादा थोड़ा सा है, ये बात आपको याद रखना। ये पश्चिमी चंपारण में है, लगभग लगभग चौहत्तर किलोमीटर तक क्या करता है कि नेपाल और क्या करता है कि बिहार में ये सीमा साझा करता है, ये भी बात आपको याद रखना है। कौन? तो सोमेश्वर की श्रेणी, ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। अगला जो क्वेश्चन आपका क्या है और ये लास्ट क्वेश्चन क्या है कि पटना का स्थानीय समय निम्नलिखित में से क्या है? तो भारतीय मानक समय से आगे है, ठीक है, भारतीय मानक समय से पीछे है, या वही है जो भारतीय मानक समय का है, या भारतीय मानक समय से संबंधित है ही नहीं। तो यहाँ पर ए वाला तो टी वाला तो हटाइए दीजिए। तो यहाँ पर सबसे सही उत्तर क्या है इसका जो है भारत का जो मानकीय समय है उससे क्या है कि आगे है। अगर आपको ध्यान में रखना है कि यूपी में एक मिर्जापुर जगह है, ठीक है, यूपी में एक मिर्जापुर जगह है, आपको याद नहीं है तो वो वाला सीरीज याद रख लीजिए, कालीन भैया वाला, वही वाला वेब सीरीज, ठीक है। यहाँ पर एक मिर्जापुर है, मिर्जापुर में क्या है कि साढ़े बिरासी डिग्री क्या हुआ है कि गुजरा है लाइन देशांतर रेखा, खड़ी रेखा को देशांतर रेखा बोला जाता है, तो देशांतर रेखा गुजरा है। और इसी से क्या होता है कि यही मिर्जापुर से उत्तर प्रदेश के जो मिर्जापुर है वहां से क्या होता है कि भारत का समय का गणना होता है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो अगर मिर्जापुर से जितना भी जो भी पूरब का क्षेत्र पड़ेगा वो क्या होगा कि मानक समय से आगे होगा, और मिर्जापुर से जो भी पीछे क्षेत्र पड़ेगा मतलब पश्चिम क्षेत्र पड़ेगा उसका समय क्या होगा कि पीछे होगा। ये बात आपको याद रखना है भारतीय मानक से, मानक समय से। तो हम लोग जानते हैं कि यूपी से बिहार क्या है कि पूरब साइड में है, तो आपको याद रखना है कि ये जो है आगे रहेगा, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो भारतीय मानक समय से जो है बिहार का जो मतलब पटना का जो मानक समय है वो आगे है। कितना मिनट का अंतर है तो आपको याद रखना कि पंद्रह मिनट का अंतर है, ये बात आपको याद रखना है। हम लोग जानते हैं कि अगर एक डिग्री का डिफरेंस होता है, अगर बेरासी से तिरासी आ जाएगा, मतलब साढ़े बेरासी से साढ़े तिरासी आ जाएगा, साढ़े तिरासी से साढ़े चौरासी आ जाएगा, तो क्या होगा एक डिग्री के अंतर में कितना, एक डिग्री के अंतर में क्या होता है कि अपना चार मिनट का अंतर होता है, तो ये करीब करीब तीन पॉइंट समथिंग है, इसलिए क्या है कि पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट का क्या है कि अंतर है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो क्या करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।